हेलो दोस्तों, आप सभी का फिर से हमारे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। आज के इस वीडियो में LUCENT OBJECTIVE BOOK SERIES के हिस्ट्री सेक्शन के यूनिट फोर्थ को कवर करेंगे, जो कि है मौर्य काल से संबंधित। और मौर्य काल है 322 ईसा पूर्व से एक ईसा पूर्व तक। इस यूनिट में कुल 90 क्वेश्चन है, जिसे दो पार्ट में कवर करने वाले हैं। तो फर्स्ट पार्ट में हम 45 क्वेश्चन को देखेंगे। तो स्टार्ट करते हैं हमारा लेक्चर। पहला क्वेश्चन है, चाणक्य का अन्य नाम क्या था? तो चाणक्य का अन्य नाम था Vishnugupta. Option number B Vishnugupta, जिनका दूसरा नाम चाणक्य भी था। निम्नांकित में से किसकी तुलना मैकियावेली के प्रिंस से की जाती है? तो इसका सही आंसर है मैकियावेली के प्रिंस से जिनकी तुलना की जाती है वह है कौटिल्य का अर्थशास्त्र। कौटिल्य का अर्थशास्त्र की तुलना की जाती है मैकियावेली के प्रिंस से। वह शासक कौन था जिसने राज सिंहासन पर बैठने के लिए अपने बड़े भाई सुसीम की हत्या कर दी थी? वह शासक कौन था जिसने राज सिंहासन पर बैठने के लिए अपने बड़े भाई सुसीम की हत्या की थी? तो उस शासक का नाम है अशोक। अशोक के बड़े भाई का नाम था सुसीम, जिनकी हत्या उन्होंने कर दी थी। निम्नलिखित में से सम्राट अशोक की वह पत्नी कौन थी जिसने उसे सब सर्वाधिक प्रभावित किया था? तो अशोक की वह पत्नी जिसने उसे सर्वाधिक प्रभावित किया था उसका नाम है कारुवाकी। अशोक की पत्नी का नाम जिसने उसे सर्वाधिक प्रभावित किया था वह है कारुवाकी। अशोक ने अपने सभी अभिलेखों में एकरूपता से किस प्राकृत का प्रयोग किया है? तो आपको प्राकृत ध्यान रखना है। अब किस प्राकृत का प्रयोग किया है? तो वह है अर्धमागधी। अशोक ने अपने अभिलेखों में अर्धमागधी प्राकृत का एकरूपता से प्रयोग किया है। बिंदुसार ने विद्रोहियों को कुचलने के लिए अशोक को कहाँ भेजा था? आपको ध्यान रखना है, बिंदुसार ने अशोक को कहाँ भेजा था? तो बिंदुसार ने अशोक को भेजा था तक्षशिला। विद्रोहियों को कुचलने के लिए अशोक कहाँ गए थे? अशोक गए थे तक्षशिला। और अशोक को तक्षशिला किसने भेजा था? तो यह भेजा था बिंदुसार ने। क्वेश्चन नंबर सेवन्थ, निम्नलिखित में से वह कौन सा व्यक्ति है या कौन व्यक्ति है जिसका नाम देवान पियादसी भी था? तो देवान पियादसी जिसका नाम है वह है सम्राट अशोक। सम्राट अशोक को देवान पियादसी भी कहा जाता है। निम्नलिखित में से प्राचीनतम राजवंश कौन सा है? तो प्राचीनतम जो राजवंश है वह है मौर्य। आपको ध्यान होगा इसका काल था 322 ईस्वा पूर्व से एक ईसा पूर्व तक। सर्वाधिक प्राचीनतम राजवंश है मौर्य। कौटिल्य या चाणक्य किसका प्रधानमंत्री था? तो जो कौटिल्य या चाणक्य थे वे थे चंद्रगुप्त मौर्य के प्रधानमंत्री। कौटिल्य थे चंद्रगुप्त मौर्य के प्रधानमंत्री। कलिंग विजय के उपरांत अशोक महान ने किस धर्म को अंगीकार कर लिया था? तो कलिंग विजय के बाद अशोक ने कौन सा धर्म स्वीकार कर लिया था? अशोक ने स्वीकार कर लिया था बौद्ध धर्म। ऑप्शन नंबर बी, अशोक ने बौद्ध धर्म स्वीकार कर लिया था।
चंद्रगुप्त के शासन विस्तार में किसने मुख्य रूप से मदद की थी? तो चंद्रगुप्त के शासन विस्तार ने जिसने मुख्य रूप से मदद की थी वे थे चाणक्य, जो कि चंद्रगुप्त के प्रधानमंत्री भी थे। तो चंद्रगुप्त के शासन विस्तार में महत्वपूर्ण भूमिका किसने निभाई थी? यह निभाई थी चाणक्य ने। सांची किस कला व मूर्तिकला का निरूपण करता है? तो सांची निरूपण करता है बौद्ध कला या बौद्ध मूर्तिकला का निरूपण। 93 क्वेश्चन, थर्टीन क्वेश्चन, प्राचीन भारत वह का वह प्रसिद्ध शासक जिसने अपने जीवन के अंतिम दिनों में जैन धर्म को अपना लिया था। तो अंतिम दिनों में जिन्होंने जिसने जैन धर्म को अपना लिया था वह थे चंद्रगुप्त मौर्य। चंद्रगुप्त मौर्य ने अंतिम दिनों में जैन धर्म को अपना लिया था। ध्यान रखना है, जैन धर्म अपनाया था चंद्रगुप्त मौर्य ने। मौर्य साम्राज्य की स्थापना किसने की थी? मौर्य साम्राज्य की स्थापना की थी चंद्रगुप्त मौर्य ने। मौर्य साम्राज्य की स्थापना की थी चंद्रगुप्त मौर्य ने। मौर्य साम्राज्य में प्रचलित मुद्रा का क्या नाम था? तो जो मौर्य साम्राज्य में मुद्रा चलती थी उसे कहते थे पण। मौर्य साम्राज्य में प्रचलित मुद्रा का नाम था पण। निम्नांकित में से कौन मौर्य वंश का शासक नहीं है? तो चंद्रगुप्त मौर्य मौर्य वंश के शासक थे, अशोक भी हैं, बिंदुसार भी हैं। तो इसका सही आंसर होगा अजातशत्रु। अजातशत्रु मौर्य वंश के शासक नहीं है। ध्यान रखना है, चंद्रगुप्त मौर्य, अशोक, बिंदुसार ये सभी मौर्य वंश के हैं। निम्नलिखित में से अशोक का उत्तराधिकारी कौन था? तो जो अशोक का उत्तराधिकारी था वह था कुणाल। अशोक का उत्तराधिकारी बना कुणाल। मुद्रा राक्षस का लेखक निम्नलिखित निम्नलिखित में से कौन है? तो मुद्रा राक्षस के लेखक थे विशाख दत्त। विशाख दत्त विशाख दत्त लेखक थे मुद्रा राक्षस के। नेक्स्ट क्वेश्चन, विशाख दत्त ने प्राचीन भारतीय नाटक मुद्रा राक्षस, आपको ये भी ध्यान रखना है कि मुद्रा राक्षस क्या है, नाटक की विषय वस्तु क्या थी? तो जो इसकी विषय वस्तु थी वह थी option number D, Chandragupta Maurya के समय में राज दरबार की दुर्भिसंधियों के बारे में। चंद्रगुप्त मौर्य के समय में राज दरबार की दुर्भिसंधियों के बारे में जिसमें वर्णन किया गया है वह है मुद्रा राक्षस, और ये रचित है विशाख दत्त द्वारा। यह एक प्रमुख नाटक है। मालवा, गुजरात एवं महाराष्ट्र किस शासन ने पहली बार या किसके शासक, किस शासक ने पहली बार जीते? तो मालवा, गुजरात और महाराष्ट्र पहली बार जीते थे चंद्रगुप्त मौर्य ने। चंद्रगुप्त मौर्य ने पहली बार मालवा, गुजरात और महाराष्ट्र को जीता था। किसने सहिष्णुता, उदारता और करुणा, सहिष्णुता, उदारता और करुणा के त्रिविध या त्रिविध आधार पर राजवंश की स्थापना की थी? तो त्रिविध आधार पर राजवंश की स्थापना की थी अशोक ने। और ये त्रिविध आधार क्या है? सहिष्णुता, उदारता और करुणा।
निम्नलिखित किस शहर में अशोक के शिलालेख प्राप्त नहीं हुए हैं? तो अशोक के शिलालेख जहाँ प्राप्त नहीं हुए हैं वह ऑप्शन है पाटलिपुत्र। पाटलिपुत्र, क्योंकि गिरनार, कांधार और टोपरा यहाँ तीनों जगह पे अशोक के अभिलेख प्राप्त हुए हैं या शिलालेख प्राप्त हुए हैं, किंतु पाटलिपुत्र में अशोक के शिलालेख प्राप्त नहीं हुए। अर्थशास्त्र का लेखक समकालीन था, तो अर्थशास्त्र का जो लेखक था वह चंद्रगुप्त मौर्य के समकालीन था। अर्थशास्त्र का लेखक चंद्रगुप्त मौर्य के समकालीन था। नंद वंश के पश्चात मगध पर किस राजवंश ने शासन किया? तो नंद वंश के पश्चात मगध पर मौर्य राजवंश ने शासन किया था। मौर्य काल में शिक्षा का सर्वाधिक प्रसिद्ध केंद्र कौन था? तो मौर्य काल में शिक्षा का सबसे प्रसिद्ध केंद्र था तक्षशिला। मौर्य काल में शिक्षा का प्रमुख केंद्र था तक्षशिला। मेगस्थनीज की पुस्तक का क्या नाम है? तो मेगस्थनीज की जो बुक है उसका नाम था इंडिका। मेगस्थनीज की बुक का नाम है इंडिका। जिसके ग्रंथ में चंद्रगुप्त मौर्य का विशिष्ट रूप से वर्णन हुआ है वह कौन है? तो जिसके ग्रंथ में जिसके ग्रंथ में चंद्रगुप्त मौर्य का विशिष्ट रूप से वर्णन हुआ है वह है विशाख दत्त। विशाख दत्त के ही ग्रंथों में चंद्रगुप्त मौर्य का विशिष्ट रूप से वर्णन हुआ है। ध्यान रखना है, विशाख दत्त ने ही चंद्रगुप्त मौर्य का विशिष्ट रूप से वर्णन किया है। वह स्रोत या वह स्रोत जिसमें पाटलिपुत्र के प्रशासन का वर्णन उपलब्ध है, तो पाटलिपुत्र के प्रशासन का जिसमें वर्णन उपलब्ध है वह है इंडिका। इंडिका से हमें क्या मिलता है? पाटलिपुत्र के प्रशासन का वर्णन, जो कि मेगास्थनीज द्वारा लिखी गई। तो इंडिका में किसका वर्णन है? पाटलिपुत्र के प्रशासन का वर्णन। पाटलिपुत्र के प्रशासन का वर्णन है इंडिका में। अशोक के शिलालेखों में प्रयुक्त भाषा कौन सी है? तो जो अशोक के शिलालेख है उसमें प्रयुक्त भाषा है उसका नाम है प्राकृत। प्राकृत अशोक के अभिलेखों में भाषा का जो प्रयोग किया है वह है प्राकृत। क्वेश्चन नंबर थर्टी, निम्नलिखित में से किस मौर्य राजा ने दक्कन की विजय प्राप्त की थी? किस मौर्य राजा ने दक्कन की विजय प्राप्त की थी? तो चंद्रगुप्त ने। चंद्रगुप्त ही थे जिसने मालवा और इधर अपना गुजरात, महाराष्ट्र को जीता। इसके अलावा दक्कन विजय भी जीती थी। किसने? दक्कन की विजय की थी चंद्रगुप्त मौर्य ने। मेगस्थनीज ने चार भारत भारतीय समाज को कितनी श्रेणियों में बांटा था? तो मेगस्थनीज ने भारतीय समाज को कुल मिला के सात श्रेणियों में बांटा था। मेगस्थनीज ने भारतीयों को या भारतीय समाज को सात श्रेणियों में बांटा था। कौटिल्य के अर्थशास्त्र में किस पहलू पर प्रकाश डाला गया है? तो कौटिल्य के अर्थशास्त्र में राजनीतिक नीतियों पर प्रकाश डाला है। कौटिल्य के अर्थशास्त्र में किसका वर्णन मिलता है? तो अर्थशास्त्र में वर्णन मिलता है राजनीतिक नीतियों का।
निम्नलिखित में से कौन सा क्षेत्र अशोक के साम्राज्य में नहीं था? तो अशोक के साम्राज्य में शामिल नहीं था श्रीलंका। अफगानिस्तान अशोक का भाग था, बिहार भी अशोक के क्षेत्र में आता था, कलिंग भी था, किंतु श्रीलंका अशोक के क्षेत्र में शामिल नहीं था। पाटलिपुत्र को किस शासक ने सर्वप्रथम अपनी राजधानी बनाया था? तो पाटलिपुत्र को सर्वप्रथम चंद्रगुप्त मौर्य ने राजधानी बनाया था। चंद्रगुप्त मौर्य ने पाटलिपुत्र को सर्वप्रथम राजधानी बनाया था, ध्यान रखना है, पाटलिपुत्र को सर्वप्रथम राजधानी बनाया था चंद्रगुप्त मौर्य ने। पाटलिपुत्र जिसको राजधानी बनाया था किसने? चंद्रगुप्त ने। तो चंद्रगुप्त का महल मुख्यतः किसका बना था? तो चंद्रगुप्त का महल जो बना था वह बना हुआ था लकड़ी का। चंद्रगुप्त का महल बना हुआ था लकड़ी का। बराबर जहानाबाद जिला की गुफाएँ का उपयोग किसने आश्रय आश्रय गृह के रूप में किया है? तो बराबर या जहानाबाद जिले की गुफाओं का उपयोग आश्रय गृह के रूप में उपयोग किया था आजीविकों ने। आजीविकों ने। किस अभिलेख से यह साबित होता है कि चंद्रगुप्त का प्रभाव पश्चिम भारत पर भी था? वह कौन सा है? तो पश्चिम भारत में भी चंद्रगुप्त का प्रभाव फैला हुआ था, यह हमें पता चलता है रुद्रदामन के जूनागढ़ अभिलेख से। रुद्रदामन के जूनागढ़ अभिलेख से हमें यह पता चलता है कि चंद्रगुप्त मौर्य का पश्चिम भारत पर भी प्रभाव था। वह स्तंभ जिससे अशोक ने स्वयं को मगध का सम्राट बताया, यह कौन सा है? तो अशोक ने स्वयं को मगध का सम्राट बताया था भ्राब्रू स्तंभ से। भ्राब्रू स्तंभ एकमात्र स्तंभ जिससे यह पता चलता है या अशोक ने स्वयं को मगध का सम्राट बताया, वह है भ्राब्रू स्तंभ। यह मिलता है कहाँ पर? अशोक भाब्रू स्तंभ, अशोक ने स्वयं को मगध का सम्राट बताया। नेक्स्ट क्वेश्चन, यहाँ राजाओं के नाम दिए हैं और उनके अन्य नाम। तो आपको पता है चाणक्य, चाणक्य का अन्य नाम था विष्णुगुप्त। चाणक्य का अन्य नाम था विष्णुगुप्त। अशोक का अन्य नाम था पियदस्सी। अशोक का अन्य नाम था पियदस्सी। चंद्रगुप्त का नाम था सेंड्रोकोटस। चंद्रगुप्त का नाम था सेंड्रोकोटस और बिंदुसार का नाम था अमित्रघात। बिंदुसार का नाम था अमित्रघात, चंद्रगुप्त का नाम था सेंड्रोकोटस, चाणक्य का नाम था विष्णुगुप्त और अशोक का नाम था पियदस्सी। प्रथम भारतीय साम्राज्य स्थापित किया था। प्रथम भारतीय साम्राज्य किसने स्थापित किया था? तो प्रथम भारतीय साम्राज्य स्थापित किया था चंद्रगुप्त मौर्य के द्वारा। चंद्रगुप्त मौर्य के द्वारा प्रथम भारतीय साम्राज्य स्थापित किया गया था। उत्तरांचल में अशोक का एक शिलालेख स्थित है। तो उत्तरांचल में जो अशोक का शिलालेख स्थित है वह स्थित है कालसी में। उत्तरांचल में जो अशोक का शिलालेख स्थित है वह स्थित है कालसी में। उत्तरांचल में जो स्थित है अशोक का शिलालेख उस कहाँ पर है? कालसी में। सांची का स्तूप किसने बनाया था? तो सांची के स्तूप का निर्माण कराया था सम्राट अशोक ने। सांची का स्तूप सम्राट अशोक द्वारा निर्मित था। अशोक के शिलालेखों को पढ़ने वाला प्रथम अंग्रेज कौन सा था? तो जो प्रथम अंग्रेज था जिसने अशोक के शिलालेखों को पढ़ा था उसका नाम है जेम्स प्रिंसेप। जेम्स प्रिंसेप प्रथम अंग्रेज थे जिसने अशोक के शिलालेख को पढ़ा था।
कलिंग युद्ध की विजय तथा क्षत्रियों का वर्णन अशोक के किस शिलालेख में मिलता है? तो कलिंग युद्ध की विजय और क्षत्रियों का वर्णन अशोक के जिस शिलालेख में मिलता है उसका नाम है शिलालेख नंबर थर्टीन। तेरहवें शिलालेख से हमें कलिंग विजय का वर्णन मिलता है या क्षत्रियों का वर्णन। प्रसिद्ध यूनानी राजदूत मेगस्थनीज, तो मेगस्थनीज क्या थे? यूनान के एक राजदूत थे। वो भारत में किसके दरबार में आए थे? तो यूनान राजदूत मेगस्थनीज भारत आए थे प्रसिद्ध राजा चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में। मेगस्थनीज आए थे चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में और मेगस्थनीज क्या थे? यूनानी राजदूत। यहाँ पे हमारे 45 क्वेश्चन कंप्लीट हो जाते हैं। नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे हम next 45 question. Thank you.